नमस्कार, आज हम बात करेंगे भगवान शिव ध्यान साधना के बारे में और उनसे जुड़ी हुई एक ध्यान की एक ऐसी विधि के बारे में जिसका अगर आप नित्य अभ्यास करते हैं तो आपको उस ध्यान की विधि के अभ्यास के द्वारा भगवान शिव का प्रेम, उनकी करुणा, उनका आशीर्वाद और उनका दर्शन आपको प्राप्त होने लगता है। लेकिन इससे पहले कि हम ध्यान विधि के बारे में बात करना शुरू करें, पहले थोड़ा सा हम भगवान शिव के बारे में बात करते हैं, उनकी महानता और उनके गुणों की थोड़ा सा हम चर्चा करते हैं। भगवान शिव को देवों के देव कहते हैं। इन्हें महादेव, भोलेनाथ, शंकर, महेश, रुद्र और नीलकंठ के नाम से भी जाना जाता है। तंत्र साधना में हम इन्हें भैरव के नाम से भी जानते हैं। वेदों में इनका नाम रुद्र है। इनकी अर्धांगिनी यानी कि पत्नी का नाम पार्वती है। इनके पुत्र कार्तिकेय और गणेश हैं। शिव अधिकतर चित्रों में योगी के रूप में देखे जाते हैं और उनकी पूजा शिवलिंग तथा मूर्ति दोनों रूपों में की जाती है। शिव के गले में नाग देवता विराजित है और हाथों में डमरू और त्रिशूल लिए हुए हैं। कैलाश में उनका वास है। शिव अर्धनारीश्वर होते हुए भी काम भावना से ऊपर है, गृहस्थ होते हुए भी शमशानवासी और वितरागी है, सौम्य होते हुए भी भयंकर रुद्र है। शिव परिवार भी इससे अछूता नहीं है। उनके परिवार में भूत, प्रेत, नंदी, सिंह, सर्प, मयूर, मूषक सभी का समभाव देखने को मिलता है। वे स्वयं द्वंद्वों से रहित हैं और महान विचारों के परिचायक हैं। हिंदू धर्म में भगवान शिव को अनेक नामों से पुकारा जाता है, जिनमें एक नाम है रुद्र। रुद्र से अभिप्राय जो दुखों का निर्माण और नाश करता है। दूसरा नाम है पशुपतिनाथ। पशुपतिनाथ भगवान शिव को इसलिए कहा जाता है क्योंकि वह पशु, पक्षियों और जीवात्माओं के स्वामी है। और उनका अगला नाम है अर्धनारीश्वर। अर्धनारीश्वर उनको इसलिए कहा जाता है क्योंकि शिव और शक्ति के मिलन से उनको ये नाम प्राप्त हुआ है। महादेव उनको कहा जाता है। महादेव का अर्थ है महान ईश्वरीय शक्ति, जिसके कि वो मालिक है। भोलेनाथ उनको कहा जाता है। भोले का अर्थ है कोमल हृदय वाला, दयालु और आसानी से माफ कर देने वाला। यह विश्वास किया जाता है कि भगवान शंकर आसानी से किसी पर भी प्रसन्न हो जाते हैं। एक उनका नाम है नटराज। नटराज उनको इसलिए बोलते हैं क्योंकि वो नृत्य के देवता हैं। भगवान शिव तांडव नृत्य नृत्य के भी प्रेमी हैं।
तो ऐसी भगवान शिव की महिमा है, ऐसा उनका प्रारूप है। अब इन्हीं भगवान शिव की कृपा प्राप्त करने के लिए, इनका आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए, ताकि हम अपने जीवन में सही से आगे बढ़ सके, हम पर कोई दुखों का वास ना हो, हम सुखी रहें और हमारा जीवन सुख और शांति से आगे बढ़ता रहे, उनका आशीर्वाद हमें मिलता रहे। इसके लिए अब हम एक ध्यान की विधि की एक बात करेंगे। इस ध्यान साधना को आप बैठकर भी कर सकते हैं और आराम से लेट कर भी कर सकते हैं। आप अपने सुविधा अनुसार इसको कर सकते हैं। कैसे इसको करना है? आप इस ध्यान विधि का अभ्यास कम से कम 21 दिन तक तो जरूर करें और अगर आपके पास पर्याप्त समय हो तो आप इसको अधिकतम 3 महीने तक भी कर सकते हैं। और जब आप इस ध्यान विधि का अभ्यास करें तो शुरू शुरू में आप इसे 5 मिनट तक कर सकते हैं और धीरे धीरे 10-15 दिनों तक समय धीरे धीरे बढ़ाते बढ़ाते आप इसे कम से अधिक से अधिक 40 मिनट तक भी कर सकते हैं। तो ये आपके ऊपर है, कम से कम आप इसे 5 मिनट तक करें और अधिकतम आप इसका समय 40 मिनट तक भी बढ़ा सकते हैं। इस विधि को आपको कैसे करना है ध्यान से समझें। आप आराम से अपने ध्यान कक्ष में बैठ जाएं, कमर को सीधा रखें, गर्दन को सीधा रखें, अपने दोनों हाथों को ज्ञान मुद्रा बनाकर अपने घुटनों पर रख लें और आईज को बंद कर लें। और बेहतर होगा जब आप इस ध्यान विधि का अभ्यास करें तो आप अपने घर के मंदिर में बैठकर इसका अभ्यास करें। और अगर आपके सामने भगवान शिव की मूर्ति भी अगर होगी तो और भी बेहतर होगा। तो ऐसे मंदिर में आप अपने बैठ जाएं और सबसे पहले आप अपने मन को शांत करें और अपने मन को शांत करें, अपनी श्वास की गति को शांत करें। सभी प्रकार की हलन चलन जब आपकी शांत हो जाए, मन स्थिर हो जाए, फिर आपको क्या करना है वो आप समझें। आपको 3 चीजें करनी है। सबसे पहले आप अपना ध्यान अपनी श्वास के ऊपर लेके आएं। आप देखें कि आपकी सांस कैसे अंदर गई और फिर बाहर आई। अपनी हर अंदर आती सांस और जाती सांस पे अपना ध्यान टिका कर रखें और महसूस करें कि आपकी जो अंदर आती सांस और बाहर जाती सांस है वो आपके शिव नेत्र से निकल रही है और शिव नेत्र से ही अंदर प्रवेश कर रही है। शिव नेत्र यानी आपका आज्ञा चक्र, इसको हम थर्ड आई भी बोलते हैं, आज्ञा चक्र भी बोलते हैं, शिव का नेत्र भी बोलते हैं। तो ये स्थान कहां पर है? दोनों बाहों के बीच में। आप अपने माथे पर दोनों बाहों के बीच में जहां पर लेडीज बिंदी लगाती हैं वहां पर अपने मन को एकाग्र करके रखें, अपने पूरे ध्यान को वहीं पर टिका के रखना है।
और इसी स्थान पर आपने भगवान शिव के चित्र को अपने मन की आंखों से देखते भी रहना है। तो अपने आज्ञा चक्र पर आप अपना ध्यान टिकाएं और भगवान शिव के स्वरूप को इसी स्थान पर देखते रहें और निहारते रहें और इसी स्थान पर अपनी श्वास को भी आता हुआ और जाता हुआ देखते रहें। इस स्थान को भगवान शिव का स्थान माना जाता है, इसलिए यदि आप यहाँ पर भगवान शिव के दर्शन करेंगे तो जल्दी से ही आपका ये स्थान जागृत होना शुरू हो जाता है। अब आपने इस स्थान पर मंत्र को भी जोड़ना है। भगवान शिव का प्रिय मंत्र ओम नमो शिवाय कैसे जोड़ना है? जब आप अपना पूरा ध्यान अपने आज्ञा चक्र पर केंद्रित करके रखेंगे, तृतीय नेत्र पर केंद्रित करके रखेंगे, तो जब आपकी श्वास अंदर आए आज्ञा चक्र पर तो आप मन ही मन, याद रखें आपने मुंह से नहीं बोलना है, मन ही मन आप सबसे पहले ओम नमो शिवाय, सबसे पहले आप ओम शब्द का जाप करेंगे, मानसिक जाप करेंगे। किसके साथ? अपनी अंदर आती श्वास के साथ। आप अपने मानसिक नेत्रों से अनुभव करेंगे, कल्पना करेंगे कि आपकी श्वास, अंदर आती हुई श्वास आपके आज्ञा चक्र में प्रवेश कर रही है और उसी के साथ आप ओम शब्द का धीमे स्वर में, आई I mean mean, अपने मन में ही जाप करेंगे। जैसी श्वास अंदर आई तो आपने ओम शब्द का जाप करना है। फिर कुछ सेकंड के लिए एक, दो, तीन या पांच सेकंड तक आप श्वास को रोक लेंगे। कहां पर? आज्ञा चक्र पर। और जब लगभग दो से पांच सेकंड तक जब आप श्वास को रोक कर रखेंगे तब आपने नमः शब्द का जाप करना है। और फिर जब दो पांच सेकंड लगभग पूरे हो जाएं तो फिर आप श्वास को छोड़ देंगे और जब श्वास को छोड़ेंगे तो शिवाय शब्द का जाप करेंगे। यानी कि याद रखें, आपने अपनी श्वास के साथ ज्यादा जोर जबरदस्ती नहीं करनी है, उसको बस चलने दें जैसी आपकी श्वास चल रही है। लेकिन जैसे ही आपकी सांस अंदर आएगी तो उस अंदर आती सांस के साथ आपने ओम शब्द का मानसिक जाप करना है और फिर कुछ सेकंड के लिए श्वास को आप अपने आज्ञा चक्र पर रोक कर रखेंगे। उस वक्त आप नमः शब्द का मानसिक जाप करेंगे और फिर जब श्वास को छोड़ेंगे तो उसके साथ ही आप शिवाय का जाप करेंगे। तो अंदर आती श्वास के साथ ओम, जब सांस रुकेगी तो नमः और जब श्वास को छोड़ेंगे तो शिवाय। इस प्रकार आपने ओम नमः शिवाय को अपने सांस के साथ जोड़कर लगातार इसका उपयोग करते रहना है। तो इससे क्या होगा, आपका मन मंत्र के साथ, श्वास के साथ और आज्ञा चक्र के साथ और भगवान शिव के दर्शन के साथ आपका मन जुड़ जाएगा। तो इसी प्रोसेस में आप लगातार बार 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 इसी चीज को रिपीट करते रहेंगे। तो धीरे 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 आपका ध्यान गहन होना शुरू हो जाएगा और आपका ध्यान जैसे जैसे गहरा होता चला जाएगा तो आपको इसके अनुभव होने शुरू हो जाएंगे। तो इस प्रकार आपको इस ध्यान विधि का अभ्यास करना है। लेकिन हो सकता है आपको किसी प्रकार की कोई अगर बात समझ ना आई हो तो आप कमेंट के द्वारा मुझसे पूछ भी सकते हैं, तो मैं उसको रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। धन्यवाद।